नमस्कार दोस्तों, इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपने Upstox के मोबाइल ऐप के द्वारा किसी स्टॉक में एसआईपी कर सकते हैं। तो पूरा प्रोसेस इस वीडियो में हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूँ आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डर पर। तो दोस्तों अपने मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डर पर पहुंच गए हैं और यहाँ पर आपको दो ऐप Upstox के दिख रहे होंगे, ये नया वाला है और ये पुराना वाला है। तो हम स्टार्ट करेंगे पुराने वाले से, ठीक है, क्योंकि काफ़ी लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि स्टॉक में एसआईपी करने का ऑप्शन वहाँ पर मिलता ही नहीं है। और जब मुझसे कमेंट में ये सवाल पूछा गया कि Upstox के मोबाइल ऐप के द्वारा हम स्टॉक में एसआईपी कैसे कर सकते हैं, तो मुझे भी थोड़ा सा टाइम लग गया था इस चीज़ को सर्च करने में, इसलिए इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जो हमारा ये पुराना वाला बेसिक Upstox का मोबाइल ऐप है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में इसको ओपन करेंगे, ठीक है, अभी यहाँ पर मैं इसको पिन डाल करके लॉगिन कर लेता हूँ पहले। तो दोस्तों लॉगिन होने के बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नज़र आएगा। तो अभी एग्जाम्पल के तौर पर हम मान लीजिए रिलायंस को ही ले लेते हैं और रिलायंस पर यहाँ पर ऐसे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर इस पेज पर अभी कहीं पर भी आपको एसआईपी या स्टॉक एसआईपी लिखा हुआ ऊपर की ओर नहीं दिख रहा है। चलिए यहाँ पर बाई पर क्लिक करते हैं। चलिए हमने यहाँ पर बाई पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आप अगर देखेंगे कुछ भी आप जैसे कि मान लीजिए अप्लाई एडवांस सेटिंग ये लिखा हुआ है, अगर इसको इनेबल भी हम यहाँ पर करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर भी आप कहीं पर स्टॉक एसआईपी का ऑप्शन नहीं पाएंगे। तो ये बात क्लियर हो गई, ये पुराना वाला जो आपका वर्जन है Upstox के मोबाइल ऐप का, वहाँ पर स्टॉक एसआईपी अवेलेबल नहीं है। तो अब क्या करें, तो अब चलिए यहाँ से हम बैक जाते हैं और यहाँ से बैक जाते हैं और यहाँ पर आप यहाँ पर देखिए जो आपकी इस तरीके से मुंडी टाइप की बनी होगी, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिखा है ट्राई the new Upstox. आप इसको अलग से भी डाउनलोड कर सकते हैं अपने गूगल प्ले स्टोर से। तो हम यहीं से ट्राई the new Upstox पर कर देते हैं क्लिक, ठीक है। अभी ये डायरेक्ट हमको अपना जो नया वाला हमारा Upstox का मोबाइल ऐप है वहाँ पर ये ले जाएगा। तो चलिए अभी हम वहाँ पर पहुँचते हैं और यहाँ पर भी हमको पिन डाल करके लॉगिन कर लेना। तो चलिए यहाँ पर लॉगिन करते हैं। तो दोस्तों लॉगिन होने के बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अब यहाँ पर बहुत ही ध्यान से आप इस वीडियो को देखिएगा, वरना खोजते रह जाएंगे। जैसे गाइड नहीं आता तो सर्फ एक्सेल का ढूंढते रह जाओगे, वैसे ही आप परेशान हो जाएंगे अगर इसको आपने ध्यान से नहीं देखा।
तो यहाँ पर भी मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ। सबसे पहले किस ऑप्शन को आपको चेक करना है कि वो इनेबल होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर यानी कि ये जो आदमी जैसा बना हुआ है, चलिए हमने यहाँ पर कर दिया क्लिक। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर चेक करना है इस जगह पर ये कर्सर जो इधर की ओर ऐसे सरका हुआ होना चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं इसकी पोजीशन, यानी कि यहाँ लिखा है अपस्टॉक फॉर इन्वेस्टर्स। और अगर इसको हम इधर की ओर सरका देते हैं दाहिनी ओर, तब देखिए, चलिए यहाँ पर हमने इस पर सरका दिया। सरकाने के बाद में तुरंत आपका चेंज हो जाएगा और चेंज होने के बाद में ऐसा कुछ आएगा, आप यहाँ पर देख रहे हैं स्विच टू अपस्टॉक प्रो। चलिए अभी यहाँ पर मैं आपको पहले क्लिक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर आपको खुला हुआ आएगा तब किस तरीके से आता है वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ सारी चीज़ें, जो कि आपको किसी भी तरीके की दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर चलिए ये सामने ही I T बीस है, तो इस पर हम जैसे करते हैं ऐसे क्लिक। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर ऊपर नीचे कहीं पे भी आप करेंगे तो आपको स्टॉक एसआईपी का ऑप्शन नहीं मिलेगा। अभी चलिए ये बाई में लिखा है, यहाँ पर करते हैं क्लिक। यहाँ जैसे ये बाई पे क्लिक करेंगे तब भी यहाँ पर आपको जितने भी ऑप्शंस यहाँ पर आपको दे रखे होंगे आप सबको चेक कर लीजिएगा, ठीक है। मैं ऑलरेडी चेक कर चुका हूँ, आपको कहीं भी, भी स्टॉक एसआईपी का ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन मिलता कहाँ, ये ऑप्शन मिलता है, हम बैक चले जाते हैं और यहाँ पर आ गए हैं अभी हम। तो यहाँ पर नीचे की ओर देखिए ये जो अकाउंट्स वाला है, जहाँ पर भी मैंने आपको पहले ऑलरेडी दिखाया हुआ था, ठीक है। यहाँ पर करते हैं क्लिक। अकाउंट्स पर क्लिक करने के बाद में फिर इसको इधर की ओर आप सरका लीजिए, ठीक है। इसी चीज़ को लोग खोजते रह जाते हैं और परेशान हो जाते हैं। तो अभी क्या करना है, फिर से हम यहाँ पर क्लिक करते हैं switch to Upstox for investors, इस पर चलिए हम ऐसे कर देते हैं क्लिक। और क्लिक करने के बाद में अभी जो हमारा इंटरफेस जैसा आ रहा था उससे काफ़ी कुछ यहाँ पर बदल जाता है। अब स्टॉक ने ऐसा कुछ डिज़ाइन कर रखा है कि ये इन्वेस्टर्स के लिए ज़्यादा फ्रेंडली है, उनका ऐसा मानना है, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर ऐसे जिसमें भी आपको एसआईपी करनी है उसको यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है। और अभी मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, ऐसा नहीं है कि किसी भी स्टॉक में एसआईपी हो जाएगी, इसकी भी यहाँ पर लिमिटेशंस हैं। तो यहाँ पर हम I T B C ले लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, आप अपने पसंद का कोई भी स्टॉक सर्च कर लीजिएगा। तो I T B C यहाँ पर जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखिए आ गया है। तो अभी इसके ऊपर हम कहीं पर कर देते हैं क्लिक। चलिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में अभी आपको क्या करना है, जो बाई वाला ऑप्शन ये दिख रहा है इस पर कर देना है क्लिक। चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया, ठीक है। क्लिक करने के बाद में इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी आपको देखिए क्या करना है, अभी ये जो चीज़ें ऊपर लिखी हुई हैं इसको अभी ध्यान मत दीजिए, आप सीधे यहाँ पर देखिए जहाँ पर ये लिमिट्स लिखा है, आपको इस ड्रॉप डाउन पर करना है क्लिक। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देखिए एस I P new इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा। और क्या लिखा है, इन्वेस्ट अ फिक्स्ड अमाउंट और quantity at regular intervals at the market price. तो यहाँ पर हमें मार्केट प्राइस पर एसआईपी करने का ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको इसको क्लिक करके चूज़ कर लेना है। तो चलिए इसको हमने चूज़ कर लिया। चूज़ करने के बाद में ये नीचे जो कंटिन्यू लिखा हुआ है इस पर आपको कर देना है क्लिक। तो चलिए हमने कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया। अभी आपको यहाँ पर अमाउंट या क्वांटिटी में से कोई एक चूज़ कर लेना है। तो मैं क्वांटिटी हमेशा चूज़ करता हूँ क्योंकि अमाउंट में काफ़ी लफड़ा हो जाता है, प्राइस घटता बढ़ता रहता है। तो हम यहाँ पर क्वांटिटी चूज़ कर लेंगे। क्वांटिटी में मैं वन रहने देता हूँ और उसके बाद में यहाँ से आप चार्जेस भी देख सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस वन क्वांटिटी को ख़रीदने का चार्ज क्या पड़ेगा, यहाँ पर आप देख रहे होंगे पॉइंट नाइन सिक्स पैसा आपका ये चार्ज पड़ेगा। आपका क्वांटिटी ज़्यादा रहेगी तो उस हिसाब से चार्जेस ये बढ़ जाएंगे। तो अभी क्या करना है, हम यहाँ पर कंटिन्यू पर कर देते हैं क्लिक। चलिए हमने कंटिन्यू पर कर दिया क्लिक। ठीक है, क्लिक करने के बाद में अभी क्या आ रहा है, यहाँ पर पूछ रहा है सेलेक्ट फ्रीक्वेंसी, एक मंथली ऑप्शन है और जब यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन और यहाँ पर मिल जाएगा वीकली का, जो आपको चाहिए उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं मंथली को ही सेलेक्ट रहने देता हूँ। ठीक है, उसके बाद में देखिए यहाँ पर क्या पूछ रहा है, सेलेक्ट डे, तो फर्स्ट ऑफ एवरी मंथ या फिर यहाँ पर जो ड्रॉप डाउन है इस पर हम करते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद में आपको जो डेट चूज़ करना हो उसको चूज़ कर लीजिए। तो मेरे केस में मैं यहाँ पर जो डेट चूज़ करने वाला हूँ वो चूज़ करने वाला हूँ ट्वेंटी फाइव ऑफ एवरी मंथ. ठीक है, और उसके बाद में यहाँ पर पढ़ लीजिए क्या चीज़ें लिखी हैं। If the selected day is a trading holiday your S I P will be placed on the next trading day. समझ में आ गया होगा कि अगर आपका जो एस आई पी का जो दिन है उस दिन अगर हॉलीडे पड़ता है तो नेक्स्ट डे जो भी मार्केट जिस दिन खुली होगी उस दिन आपकी जो एस आई पी है वो एग्जीक्यूट होगी। साथ में यहाँ पर देखिए टाइमिंग इन्होंने दे रखा है as per the frequency and day selected above. ठीक है, और ज़्यादा चीज़ें आपको जानने के लिए यहाँ पर जो ये लर्न मोर दिया है इस पर आपको क्लिक करके पढ़ लेना चाहिए। तो मैंने पढ़ा हुआ था, तो जो एक दो बातें मुझे याद आ रही है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर उन्होंने एक चीज़ इसे बता रखी है कि जो टॉप 250 स्टॉक्स हैं और ई टी एफ्स हैं उनके अंदर ही ये स्टॉक एसआईपी करने का आपको ऑप्शन मिलेगा। और आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि जो पैसा एसआईपी का है ये कहाँ से कट होगा, तो ये पैसा आपके Upstox के अकाउंट से कट होगा। ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट बैंक से उठा लेगा। जो एसआईपी की डेट रहेगी तो उससे पहले आपको अपने Upstox के अकाउंट के अंदर यहाँ पर पैसा डालना पड़ेगा, पैसे को ऐड करना पड़ेगा, वहीं से आपका एसआईपी का अमाउंट कट होगा। ठीक है, अभी हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, सिंपली जो कंटिन्यू लिखा है इस पर हम कर देते हैं क्लिक। चलिए हम यहाँ पर करते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद पे यहाँ पर देखिए क्या लिख करके आ रहा है, I want to set a monthly S I P of one share at market price. ये देखिए यहाँ पर मार्केट प्राइस यहाँ पर दे रखा है, प्राइस डालने का ऑप्शन नहीं आया है। और अभी ये लिखा है मार्केट इज क्लोज्ड, यहाँ पे लिखा है first S I P when the market reopens.
अपकमिंग एस I P में यहाँ twenty fifth of every month दे रखा है, एस I P quantity दे रखा है और वन शेयर यहाँ पर दे रखा है कितने का जो अभी प्राइस होगा वो और प्लस चार्जेस। अब सिंपली यहाँ पर क्या कर देना, आपको कंफर्म टू बाई पर कर देना है क्लिक। चलिए कंफर्म टू बाई पर हम क्लिक करते हैं और जैसे ही हमने क्लिक किया है हमारे सामने आ गया है congratulations you just started the monthly SIP in Nippon ETF IT। ठीक है, तो ये एक सिंपल प्रोसेस था जिसके द्वारा आप अपस्टॉक के मोबाइल ऐप के द्वारा स्टॉक में एसआईपी कर सकते हैं। साथ में जो आपने एसआईपी का ऑर्डर डाल दिया है ये आप देखेंगे कहाँ से, तो इसके लिए सिंपली आपको उसी सर्च बॉक्स में आ जाना होगा और वहाँ पर अपना जो भी स्टॉक आपने सर्च किया होगा उसको फिर से सर्च कर लीजिएगा। जैसे मेरे केस में मैंने I T P search किया हुआ था, तो इसके ऊपर एक बार हम ऐसे टैप कर देते हैं और जैसे ही थोड़ा सा आप इसको ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक्टिव एसआईपी का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, यहाँ पर वन दिखा रहा है। तो जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में यहाँ समरी के बगल में एस I P पे क्लिक करेंगे। चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर इन्होंने बता रखा है invest in one stock twenty fifth of every month. तो इस तरीके से आप इसको चेक भी कर सकते हैं। तो अभी हम लोग इस वीडियो में सिर्फ इतना ही बात करने वाले हैं और अगर आप में से किसी ने Upstox के साथ में अपना डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट अभी तक नहीं ओपन करवाया है और ओपन करवाने के इच्छुक हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अपस्टॉक और अन्य डिस्काउंट ब्रोकर्स और रेगुलर ब्रोकर्स के भी अकाउंट ओपनिंग लिंक मिल जाएंगे। उन लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट आप अकाउंट ओपनिंग पेज पर पहुंच जाएंगे और अपना अकाउंट ओपन करवा पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।